हेलो एवरीवन, आपका Adore English Learning channel में स्वागत है। आज हम कुछ ऐसे वाक्य सीखेंगे जो प्रतिदिन बोले जाते हैं और ऐसे वाक्य जो हमारे पोलाइट बिहेवियर और रेस्पेक्टफुल बिहेवियर को दूसरों के सामने शो करता है, यानी कि जो सेंटेंस पोलाइटली शो करते हैं। तो फर्स्ट है हमारा, आपसे मिलकर खुशी हुई। जब हम किसी से फर्स्ट टाइम मिलते हैं दिन में चाहे या बहुत टाइम के बाद मिलते हैं तो हम उनसे कहते हैं ना कि आपसे मिलकर खुशी हुई। तो उसी को हम english में कैसे कहेंगे? Glad to meet you, glad to meet you. दूसरा है, आशा है आप मज़े में हैं। हम किसी से कहते हैं कि I hope आप खुश होंगे, तो उसी को हम english में कैसे कहेंगे? Hope you are enjoying yourself, hope you are enjoying yourself. कष्ट के लिए क्षमा करें। अगला है हमारा, कष्ट के लिए क्षमा करें। यदि हम किसी का काम, अ, सही से करके नहीं देते या फिर कुछ प्रॉब्लम हो जाती है या कुछ गलत कर देते हैं तो हम उनसे कह सकते हैं english में sorry for the inconvenience, sorry for the inconvenience. आपकी बड़ी कृपा है। जब कोई हमारी हेल्प करता है, जब भी कोई प्रॉब्लम होती है तो वो हमारी हेल्प करता है, तो हम कहते हैं आपकी बड़ी कृपा है। तो इसको हम english में कहेंगे दैट्स वेरी और so kind of you. Very की जगह हम सो का यूज़ भी कर सकते हैं। आपकी अच्छी सलाह के लिए धन्यवाद। जब कोई हमें सलाह देता है हमारे किसी, अ, कुछ पूछने पर, तो हम उनसे कह सकते हैं thank you for your kind और वैल्यूएबल एडवाइस। तो हम यहाँ काइंड की जगह वैल्यूएबल का यूज़ कर सकते हैं। Thank you for your kind valuable advice. मैं पूरी कोशिश करूँगा या करूँगी। किसी काम को करने के लिए हम अपना पूरा एफर्ट लगाते हैं, तो हम कहते हैं कि मैं इस काम को करने के लिए अपनी पूरी कोशिश करूँगी या करूँगा। तो english में हम कहेंगे I will try my level best, I will try my level best. आराम से बैठिए। किसी को बैठने के लिए हम कहेंगे, जो अनकंफर्टेबल थोड़ा फील कर रहे हो तो उनसे हम कहेंगे please make yourself comfortable, please make yourself comfortable. ज़रा धीरे बोलिए। अगर कोई ज़ोर ज़ोर से बोल रहा है और उसे हमें कहना हो कि कृपया आप धीरे बोलें, तो हम english में कहेंगे will you please slowly, will you please slowly.
माफ़ कीजिए, मुझे थोड़ी सी देर हो गई। अगर आप कहीं टाइम पे नहीं पहुंच पाए और आपको उस चीज़ का थोड़ा खेद है तो आप उनसे कहेंगे I am sorry I got a little late. I am sorry I got a little late. आपकी आज्ञा से कहना चाहता हूँ या चाहती हूँ। अगर हमें कुछ कहना होता है कुछ लोगों के बीच में और हमें आज्ञा की ज़रूरत होती है, यानी उनसे परमिशन लेना है, तो हम english में कहेंगे allow me to say, please allow me to say. Thank you for watching.